नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नए टॉपिक के ऊपर वीडियो लेकर आए हैं और आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि अगर आपके आम के पेड़ की बौर झर रही हो तो क्या करें। बहुत ढेर सारे किसान भाइयों ने कमेंट करके यही सवाल को कई बार पूछा कि सर, हमारे आम के पेड़ में जो बौर निकल आई हैं वह अब झर रही है और इसके बचाव के लिए हम क्या करें। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, यह समस्या बहुत ढेर सारे किसान भाइयों के साथ है और बहुत ढेर सारी अलग-अलग जगह देखने को मिल रही है, जिसके बारे में हम आज विस्तार रूप से बात करने वाले हैं। अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। किसान भाइयों, इस समय अब आपको अपने आम के पेड़ में जो बौर झड़ने की समस्या देखने को मिल रही है, यह लाजमी है और यह हर साल होती है। इसका जो सबसे बड़ा और बढ़िया उपाय है, इस समय अब आपको अपने आम के पेड़ में किसी बढ़िया क्वालिटी के इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड का मिश्रण करके स्प्रे करना चाहिए। यही है इसका बचाव। अगर आप ऐसा समय पर कर देंगे तो आपके जो आम के पेड़ की बौर है वह नहीं झड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों, हमारे जब आम के पेड़ की बौर झड़ने लगती है तो बौर जितनी ज़्यादा मात्रा में गिर जाती है, झड़ जाती है, उतना ही हमारा उत्पादन आम का कम होता है। इसलिए हमें समय रहते इसकी देखभाल करनी चाहिए। अगर आप समय रहते अपने आम के पेड़ की देखभाल नहीं करेंगे तो आपको अच्छा उत्पादन देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आपके आम के पेड़ में कम टिकोरे लगेंगे, कम फल आएंगे और जो टिकोरे भी लगेंगे वह गिर जाएंगे, मजबूत नहीं होंगे। साथ ही साथ जब आंधियाँ चलती हैं तो अक्सर देखा जाता है कि टिकोरे गिर जाते हैं। तो अगर आप समय से उसमें इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड का स्प्रे कर देंगे तो उनमें किसी प्रकार का रोग नहीं लगेगा। बौर झरने के अलावा जो और भी तमाम प्रकार के रोग लगते हैं आम के पेड़ों में, वो सब भी रोग नहीं लेंगे, जैसे कि फफूंदी नाशक रोग जो लगता है या फिर कोई कीट लग जाते हैं, जिसे हम जैसे कि बोलते हैं mango हॉपर, या तमाम प्रकार के जो चींटे या माटे हमारे आम के पेड़ों पर लगे रहते हैं। तो दोस्तों, इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आपको जो सबसे बढ़िया और बेस्ट उपाय है, इस समय अब आपको अपने आम के पेड़ के ऊपर बेस्ट क्वालिटी के इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड का मिश्रण करके स्प्रे करना चाहिए। चलिए अब बात कर लेते हैं कि हमें अपने आम के पेड़ में कौन से इंसेक्टिसाइड और कौन से फंगीसाइड का हम इस्तेमाल करें। वैसे तो मार्केट में दोस्तों बहुत सारे बढ़िया बढ़िया इंसेक्टिसाइड आते हैं और फंगीसाइड भी आते हैं जो आप लेकर अपने आम के पेड़ में स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन हम आपको कुछ बताना चाहते हैं, जैसे कि एक दवा आती है, इंसेक्टिसाइड है, इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव अठारह परसेंट एस एल। काफ़ी बढ़िया और अच्छी सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड की यह दवा है। अगर आप इस दवा का इस्तेमाल अपने आम के पेड़ के ऊपर करते हैं तो आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा आप प्रोफेक्स सुपर नाम की दवा आती है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया और कारगर दवा है। ये भी आपके आम के पेड़ में तमाम प्रकार के जो या कीट लग जाते हैं, रोग लग जाते हैं, इन सभी चीज़ों को दूर कर देती है।
इसके अलावा किसान भाइयों, आप एक और दवा आती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका नाम है क्लोरोपारीफास, क्लोरोपारीफास प्लस साइपरमेथ्रिन। ये भी काफ़ी बढ़िया और अच्छी दवा है। इन तीनों दवाओं में से आप किसी भी एक दवा का लेकर स्प्रे कर सकते हैं। ये रही किसान भाइयों इंसेक्टिसाइड के बारे में बात। अगर हम बात कर लें इसकी डोज के बारे में तो आपको डोज लेनी है दो एम एल पर लीटर पानी के हिसाब से। अगर आप इतनी मात्रा में डोज लेकर अपने आम के पेड़ में स्प्रे कर देंगे तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया और अच्छा रहेगा। अब आपके आम के पेड़ के ऊपर कितना पानी लगता है ये आप जानते होंगे। आपको आपको अपना ये तय करना होगा कि हमारे आम के पेड़ में कितने पानी की आवश्यकता पड़ती है, कितने पानी में हमारे आम के पेड़ में स्प्रे होगा। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं कि हमें अपने आम के पेड़ में कौन से फंगीसाइड का स्प्रे करना चाहिए जिससे हमें बेस्ट रिजल्ट देखने को मिले। दोस्तों, सबसे पहला फंगीसाइड है कार्बेंडाजाइम प्लस मैनकोजिब। यह सबसे बेस्ट फंगीसाइड होता है जो कि आप लेकर अपने आम के पेड़ में स्प्रे कर सकते हैं और ये एक प्रकार का कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक फंगीसाइड होता है जिससे आपके आम के पेड़ में जो तमाम प्रकार के या रोग बीमारियां लगे हुए हैं उन सभी को यह दूर कर देता है। साथ ही साथ पौधे में अधिक से अधिक मात्रा में ग्रोथ को यह बढ़ावा देता है। प्रचुर मात्रा में हमारे पौधे में या फिर हमारे आम के पेड़ में ग्रोथ होने लगती है। साथ ही साथ हमारी जो बौर है वो ख़राब नहीं होती, बौर और अच्छे तरीके से फलने फूलने लगती है, उसमें फूल आना शुरू हो जाते हैं और हमारी बौर में जो तमाम प्रकार के रोग लगते हैं वह सभी दूर हो जाते हैं। अगर हम बात करें इसकी मात्रा के बारे में तो किसान भाइयों, दो ग्राम प्रति एक लीटर पानी के हिसाब से लेकर आपको इसकी डोज बनाकर अपने आम के पेड़ में स्प्रे करना होगा। इसके अलावा कुछ और भी फंगीसाइड आते हैं जैसे कि बायर कंपनी का एंट्राकॉल, ये भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा फंगीसाइड होता है, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आम के पेड़ में स्प्रे करने के लिए। इसके अलावा किसान भाइयों, जैसे कि कुछ कॉपर बेस्ड फंगीसाइड आते हैं जिसे हम बोलते हैं कॉपर ऑक्सीक्लोराइड या फिर कॉपर हाइड्रोक्साइड, इन तमाम प्रकार के जो और फंगीसाइड आते हैं इनका भी स्प्रे आप अपने आम के पेड़ में कर सकते हैं। दोस्तों, फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड इन दोनों को एक साथ मिलाकर अगर यदि आप स्प्रे करना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अलग अलग स्प्रे करने की कोई आवश्यकता नहीं है। दोनों को एक साथ मिलाकर अपने आम के पेड़ के ऊपर आप स्प्रे कर सकते हैं और आप बेस्ट रिजल्ट ले सकते हैं। दोस्तों, हमारे आम के पेड़ में जब बौर निकल आती हैं और जब बौर झड़ने लगती हैं, अगर आपको ऐसी समस्या देखने को मिल रही है तो ज़रूर अपने आम के पेड़ में स्प्रे करें। अगर आपकी बौर नहीं भी झड़ रही है तो भी आप अपने आम के पेड़ के ऊपर स्प्रे करें, पता नहीं आगे चल के आपके पेड़ में झड़ने लगे तो। अगर आप पहले से ही स्प्रे कर देंगे तो आपको ये समस्या देखने को नहीं मिलेगी और अक्सर हर साल अपने आम के पेड़ में आपने देखा होगा कि बौर झड़ती है ही है, तो इसलिए आप अगर स्प्रे कर देंगे तो आपका नुकसान नहीं होगा। किसान भाइयों, अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।